असलाम वालेकुम दो बटाटे को इस तरह से कटिंग करें के लेना है इद्दम पतले साइज में अभी एक बॉल में बेसन एड़ करेंगे चार चमज बेसन लेंगे अभी इसमें एड़ करेंगे थोड़ी सी हल्दी एक चोटी चमज रेट चिल्ली पॉड़र एड़ करेंगे अभी इसमें एड़ करेंगे स्वाद अनसर नमक अभी इसमें एड़ करेंगे बारी कटिंग किया हुआ हरी दन्या हो अभी इसमें थोड़ा सा पानी एड़ करते हुए गाड़ा घोल बना कि लेंगे देखिए इस तरह से मिक्स करना है बेसन के जो दाने होते वह अच्छे से मिक्स हो जाना चाहिए इसमें थोड़ा सा पानी एड़ करके अच्छा गोल बना के लेंगे इसमें एड़ करेंगे एक चुटकी खाने वाला सोड़ इसे अच्छे से मिला के लेंगे देखिए इस तरह से गाड़ा ठीक गोल रहना चाहिए अभी कड़ाई में तेल एड़ करेंगे इस तरह से डीप करते वे अच्छे से मिक्स करेंगे इस तरह से डीप करते वे अभी तेल में इस तरह से एक एक करके छोड़ेंगे अभी पंटी करते वे इस तरह से फ्राय करेंगे हम इसे शिलो गेस में पकाएंगे फास गेस में नहीं क्योंकि जल जाएगा प्राय हो चुका है अभी इसे निकालेंगे देखिए इस तरह से फ्राय करेंगे इसे होना चाहिए इस तरह से निकालना है कि अभी सब भजी को इसी तरह से फ्राय करके लेना है अभी इसे हम पल्टी करेंगे देखिए फ्राय हो चुका है इस तरह से अभी से निकालेंगे देखिए इस तरह से फ्राय करके लेना है देखिए यह बजी रेडी हो चुका है टेश्टी क्रंची गज्या हमें नहीं हरी दन्या इसलिए दाला है वह अच्छा दिखता है दिखने में भी और खाने में भी टेश्टी लगता है झाले दो चुका है वह अच्छा दो चुका है वह अच्छा दो चुका है